नमस्कार, VKBNews के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। महाराष्ट्र में हुए विधान परिषद चुनाव 2021 के परिणामों में Nagpur से भाजपा के चंद्रशेखर बावनकुले ने जीत दर्ज की। वहीं अकोला, वाशिम, बुल्ढाना सीट से पिछले तीन चुनाव में जीत हासिल करने वाली शिवसेना को चौथी बार भाजपा ने धूल चटाई। उधर मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में फिर से कोरोना बम फूटने की जगह की पहचान बीएमसी ने करण जौहर के घर के रूप में की है। इसी जगह पर 8 दिसंबर को हिंदी सिनेमा की तमाम अभिनेत्रियों का जमघट लगा था। इसी बीच एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे और विक्की जैन आज मुंबई के ग्रैंड हयात होटल में सात फेरे लेंगे। बीती रात को कपल ने कॉकटेल पार्टी ऑर्गेनाइज भी की थी। तो धर्म जाति विवाद मामले में फंसे एनसीपी अधिकारी समीर वानखेड़े को आज मुंबई जिला जाति प्रमाण पत्र जांच समिति के समक्ष पेश होना है और खुद के खिलाफ लगे आरोपों का जवाब देना है। इसके अलावा प्रवर्तन निदेशालय ने कहा है कि कथित ठग सुकेश चंद्रशेखर ने अभिनेत्री जैकलिन फर्नांडिस से दोस्ती करने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के कार्यालय नंबर को स्पूफ करके फोन किया था। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
महाराष्ट्र में हुए विधान परिषद चुनाव 2021 के परिणाम घोषित हुए। Nagpur से भारतीय जनता पार्टी के चंद्रशेखर बावनकुले ने जीत दर्ज की है। जिस Nagpur सीट से कांग्रेस ने चमत्कार का दावा किया था, उस सीट से कांग्रेस को हार का मुंह देखना पड़ा। उधर अकोला, वाशिम, बुल्ढाना सीट से पिछले तीन चुनावों में जीत हासिल करने वाली शिवसेना को चौथी बार भाजपा ने धूल चटाई। इस चुनाव में महाविकास आघाड़ी के वोटों में टूट दिखाई दी। Nagpur सीट से भाजपा के चंद्रशेखर बावनकुले चुनाव जीते, उन्हें तीन सौ बासठ वोट मिले। कांग्रेस समर्थित उम्मीदवार मंगेश देशमुख को एक सौ छियासी वोट मिले तो तीसरे उम्मीदवार छोटू भोयर को मिला एक वोट। अकोला, वाशिम, बुल्ढाना सीट से शिवसेना को तगड़ा झटका मिला है। शिवसेना के गोपी किशन बाजोरिया चुनाव हारे तो भाजपा के वसंत खंडेलवाल चुनाव जीते। इस चुनाव में भाजपा उम्मीदवार वसंत खंडेलवाल को चार सौ तिरालीस वोट मिले तो शिवसेना के गोपी किशन बाजोरिया को तीन सौ चौंतीस वोट प्राप्त हुए। इस चुनाव में इकतीस वोट अवैध पाए गए और महाविकास आघाड़ी के करीब 80 वोट टूटे। इस चुनाव क्षेत्र में महाविकास आघाड़ी और भाजपा के पास बहुमत नहीं था। जीत का दारोमदार वंचित बहुजन आघाड़ी और निर्दलीय पार्षदों के हाथ में था। अठारह साल से इस सीट पर शिवसेना की जीत होते आ रही थी, क्योंकि शिवसेना को तीनों बार युति में भाजपा की मदद मिली थी, लेकिन इस बार भाजपा ने अपने दम पर अकोला, वाशिम, बुल्ढाना चुनाव जीता।
मुंबई फिल्म इंडस्ट्री में फिर से कोरोना बम फूटने की जगह की पहचान बीएमसी ने करण जौहर के घर के रूप में की है। इसी जगह पर 8 दिसंबर को हिंदी सिनेमा के तमाम अभिनेत्रियों का जमघट लगा था और इसमें शामिल होने के बाद से ही सीमा खान को कोरोना संक्रमण के लक्षण दिखने शुरू हुए थे। इसकी जानकारी मिलने के बाद ही करीना कपूर ने भी अपना टेस्ट कराया और वो भी कोरोना संक्रमित निकली। सीमा खान को कोरोना के लक्षण पार्टी के तीन दिन बाद यानी 11 दिसंबर को दिखने शुरू हुए थे और बाद में उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई। हालाँकि करण जौहर का कोरोना टेस्ट निगेटिव आया है। बता दें कि पिछले हफ्ते बुधवार को निर्माता निर्देशक करण जौहर के घर हुई नेटफ्लिक्स की series fabulous lives of Bollywood wives की पार्टी में शामिल तकरीबन डेढ़ दर्जन लोगों की बीएमसी ने पहचान कर ली है। इस पार्टी में कोरोना प्रोटोकॉल का पालन न होने की सूचना मिलने पर बीएमसी इसी बारे में विविध कार्रवाई की शुरुआत कर चुकी है। इसी के चलते अभिनेत्री करीना कपूर के घर से किसी भी सदस्य के बाहर जाने या अंदर आने पर रोक लगा दी गई है। इस पार्टी में शामिल लोगों में सबसे पहले कोरोना संक्रमण की पहचान अभिनेता सोहेल खान की पत्नी सीमा खान में हुई। सोहेल खान की कंपनी ने हाल ही में रियाद में दी बैंक टूर का आयोजन किया था। बीएमसी अब ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि इस पार्टी में कुल कितने लोग शामिल हुए। माया नगरी में शादियों का दौर जारी है। अब एक और कपल एक दूजे के होने जा रहे हैं। एक्ट्रेस अंकिता लोखंडे और विक्की जैन आज मुंबई के ग्रैंड हयात होटल में सात फेरे लेंगे। बीती रात को कपल ने कॉकटेल पार्टी ऑर्गेनाइज की, जिसमें कंगना रनौत भी पहुँची थी। कंगना के अलावा अंकिता लोखंडे और विक्की जैन की संगीत सेरेमनी में सना मकबूल, अर्जुन बिजलानी, एकता कपूर, महेश शेट्टी, रोहिणी अय्यर, अमृता खानविलकर, सृष्टि रोडे और माही विज भी शामिल हुई। सभी दोस्तों ने मिलकर जमकर पार्टी की। शादी के प्री वेडिंग फंक्शन 11 दिसंबर से शुरू हो गए हैं। अंकिता और विक्की की शादी से पहले 12 दिसंबर को दोनों की एंगेजमेंट हुई। बता दें कि अंकिता और विक्की ने एक दूसरे को साल 2018 में डेट करना शुरू किया था। विक्की जाने माने बिजनेसमैन हैं। दोनों को सोशल मीडिया पर एक दूसरे के साथ रोमांटिक मोमेंट शेयर करते हुए देखा जाता रहा है। विक्की से पहले अंकिता सुशांत सिंह राजपूत के साथ रिलेशनशिप में थी। अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत से ब्रेकअप के बाद अंकिता टूट गई थी। तब विक्की जैन ने ही उन्हें फिर से मजबूत बनाया था। देखते ही देखते दोनों एक दूसरे के प्यार में पड़ गए और उसके बाद से दोनों की लव केमिस्ट्री से हर कोई वाकिफ है। दोनों की हर प्लेटफॉर्म पर जोरदार चर्चा रही और अंकिता लोखंडे के चलते हर बार सुर्खियाँ बनी। धर्म जाति विवाद मामले में फंसे एनसीपी अधिकारी समीर वानखेड़े के लिए आज मुश्किल भरा दिन है। दरअसल आज उन्हें मुंबई जिला जाति प्रमाण पत्र जाँच समिति के समक्ष पेश होना है और खुद के खिलाफ लगे आरोपों का जवाब देना होगा। उन्हें अपने जाति प्रमाण पत्र की सच्चाई बतानी होगी। दरअसल भीम आर्मी की महाराष्ट्र इकाई के अध्यक्ष अशोक कामले की शिकायत के आधार पर आयोग ने पिछले महीने के अंत में अधिकारी को समन जारी किया था। कामले ने आरोप लगाया था कि वानखेड़े ने सरकारी नौकरी के लिए महार जाति प्रमाण पत्र का पत्र प्राप्त करने के लिए अपने बारे में गलत जानकारी दी है।
कामले के अलावा दलित कार्यकर्ता मनोज संसारे भी मामले में एक अन्य शिकायतकर्ता के रूप में शामिल हुए हैं। उन दोनों द्वारा लगाए गए आरोपों के अनुसार वानखेड़े जन्म से मुस्लिम है और उन्होंने शरिया के अनुसार शादी की और अधिकारी ने कथित तौर पर अपने पेशेवर लाभ को आगे बढ़ाने के लिए एक फर्जी प्रमाण पत्र प्राप्त किया। वहीं दोनों शिकायतकर्ताओं का प्रतिनिधित्व करने वाले अधिवक्ता नितिन सातपुते ने समिति के समक्ष दो दस्तावेज पेश किए। समीर वानखेड़े के जन्म प्रमाण पत्र की एक फोटोकॉपी और ग्रेटर मुंबई के कार्यकारी मजिस्ट्रेट द्वारा जारी उनके जाति प्रमाण पत्र की एक और फोटोकॉपी। इन दस्तावेजों के आधार पर समिति ने जाति प्रमाण पत्र के मुद्दे की जांच शुरू करने का फैसला किया और वानखेड़े को आज 14 दिसंबर को अगली सुनवाई के लिए बुलाया है। प्रवर्तन निदेशालय ने कहा कि कथित ठग सुकेश चंद्रशेखर ने अभिनेत्री जैकलिन फर्नांडिस से दोस्ती करने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के कार्यालय नंबर को स्पूफ करके फोन किया और ये दावा किया कि वह तमिलनाडु की दिवंगत मुख्यमंत्री जे जयललिता के राजनीतिक परिवार से हैं। ईडी ने धनशोधन रोधी कानून के तहत दाखिल आरोप पत्र में ये जानकारी दी है। कॉल स्पूफ का अर्थ होता है कि फोन की घंटी बजने के दौरान फोन करने वाले का वास्तविक नंबर नहीं बल्कि किसी और का नंबर दिखता है। एजेंसी ने इस साल दो बार 36 वर्षीय फर्नांडिस का बयान दर्ज किया, जिसमें उन्होंने कहा कि चंद्रशेखर ने खुद का परिचय शेखर रत्नवेला के रूप में दिया था। बता दें कि प्रवर्तन निदेशालय ने हाल ही में 200 करोड़ रुपए की रंगदारी और मनी लॉन्ड्रिंग मामले में अपनी चार्जशीट दाखिल की है, जिसमें बॉलीवुड अभिनेत्री जैकलिन फर्नांडिस को लेकर बड़ा खुलासा हुआ है। चार्जशीट के मुताबिक आरोपी सुकेश चंद्रशेखर ने जैकलिन को करोड़ों रुपए के गिफ्ट दिए थे। ईडी ने इस महीने की शुरुआत में विशेष धनशोधन निवारण अधिनियम अदालत के समक्ष आरोप पत्र दायर किया था और चंद्रशेखर, उसकी पत्नी लीना मारिया पॉल और छह अन्य को नामजद किया था। ईडी ने कहा कि चंद्रशेखर दिसंबर 2020 और जनवरी 2021 में कई हफ्तों से जैकलिन फर्नांडिस से संपर्क करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जैकलिन ने उसका जवाब नहीं दिया क्योंकि उसे कई कॉल आए और ये निश्चित नहीं था कि वो व्यक्ति कौन था।
देश की दो बड़ी खबरें आज अदालत से है। एक तरफ केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी चारधाम परियोजना को सुप्रीम कोर्ट ने अनुमति दे दी है, तो दूसरी तरफ पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने स्पष्ट किया है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के अनुसार यौवन परिपक्वता के बाद विवाह वैध होता है, लेकिन ये बाल विवाह निषेध अधिनियम से बचने का आधार नहीं हो सकता। वहीं आतंकी घटना ने फिर घाटी को लहूलुहान किया है। श्रीनगर के पंथा चौक इलाके में आतंकियों ने जम्मू कश्मीर पुलिस की बस पर हमला किया, जिसमें तीन पुलिसकर्मियों की मौत हो गई और 11 अन्य घायल हो गए हैं। इस बीच वाराणसी की चकाचौंध और भव्यता गजब ढा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी काशी यात्रा के दौरान सोमवार आधी रात को अचानक एक बार फिर से विश्वनाथ मंदिर पहुंच गए और फिर वहां से बनारस रेलवे स्टेशन का औचक निरीक्षण करने पहुंच गए। तो चिंता की बात यह है कि अर्थशास्त्रियों ने अपने अनुमान में कहा है कि आने वाले महीनों में जरूरी सामानों की कीमतों में बढ़ोतरी होगी, जो महंगाई को बढ़ाएगी।
देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए देखते रहिए VKB NEWS.
केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी चारधाम परियोजना को सुप्रीम कोर्ट ने अनुमति दे दी है। सुप्रीम कोर्ट ने ऑल वेदर राजमार्ग परियोजना में सड़क की चौड़ाई बढ़ाने और डबल लेन हाईवे बनाने के लिए केंद्र को हरी झंडी दिखा दी है। यह अनुमति मिलने के बाद चारधाम परियोजना के तहत भारत की चीन तक पहुंच और आसान हो जाएगी और किसी भी मौसम में भारतीय सेना चीन से सटी सीमाओं पर पहुंच सकेगी। कोर्ट ने मामले की सुनवाई करते हुए कहा कि हाईवे निर्माण के लिए सड़क की चौड़ाई बढ़ाने में रक्षा मंत्रालय की कोई दुर्भावना नहीं है। अदालत सशस्त्र बलों की ढांचागत जरूरतों का अनुमान नहीं लगा सकती। सुरक्षा चिंताओं को देखते हुए न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने सड़कों को डबल लेन तक चौड़ा करने की अनुमति के साथ ही परियोजना पर सीधे रिपोर्ट करने के लिए पूर्व न्यायमूर्ति ए के सिकरी की अध्यक्षता में एक निरीक्षण समिति का गठन भी किया है। कोर्ट ने रक्षा मंत्रालय, सड़क परिवहन मंत्रालय, उत्तराखंड सरकार व सभी जिलाधिकारियों को आदेश दिया है कि वह निगरानी समिति को पूरा सहयोग करेंगे। केंद्र सरकार की चारधाम परियोजना का उद्देश्य यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ को हर मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करना है। 900 किलोमीटर लंबी इस परियोजना की लागत 12,000 करोड़ रुपए अनुमानित है। केंद्र सरकार ने अपनी याचिका पर सुनवाई के दौरान कोर्ट को बताया कि भारत चीन वास्तविक नियंत्रण रेखा की ओर से जाने वाली सीमा सड़कों के लिए यह फीडर सड़कें हैं। एक प्रेमी जोड़े की सुरक्षा याचिका पर सुनवाई करते हुए जारी अहम फैसले में पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने स्पष्ट कर दिया है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ के अनुसार यौवन परिपक्वता के बाद विवाह वैध होता है, लेकिन यह बाल विवाह निषेध अधिनियम से बचने का आधार नहीं हो सकता। हाईकोर्ट ने स्पष्ट किया कि बाल विवाह निषेध अधिनियम का कानून किसी भी धर्म को छूट नहीं देता है। हालांकि हाईकोर्ट ने विवाह योग्य आयु न होने पर भी प्रेमी जोड़े की सुरक्षा सुनिश्चित करने का आदेश दिया है। याचिका दाखिल करते हुए जोड़े ने बताया कि वह मुस्लिम धर्म से है और विवाह कर चुके हैं। दोनों के घर वाले इस रिश्ते को तैयार नहीं हैं और ऐसे में उन्हें जान का खतरा है। अपनी सुरक्षा की मांग को लेकर उन्होंने अमृतसर के एसएसपी को मांग पत्र भी सौंपा था। मुस्लिम धर्म के अनुसार यौवन परिपक्वता की स्थिति में विवाह वैध होता है। हाईकोर्ट ने कहा कि लड़की की आयु 18 वर्ष है, लेकिन लड़के की आयु दस्तावेजों के अनुसार साढ़े सोलह साल है। मुस्लिम धर्म के अनुसार भले ही उनका विवाह वैध हो, लेकिन जम्मू कश्मीर में लड़की के घरवाले ने बाल विवाह निषेध अधिनियम के तहत शिकायत दी है और इस अधिनियम में किसी भी धर्म को कोई छूट नहीं है। लड़के ने कहा कि उन्हें यहाँ सुरक्षा दी जाए और शिकायत के मामले में वह कानून के अनुरूप केस को लड़ेंगे। हाईकोर्ट ने दलीलें सुनने के बाद कहा कि संविधान प्रत्येक नागरिक को जीवन और सुरक्षा का अधिकार देता है। हाईकोर्ट ने अमृतसर के एसएसपी को जोड़े की सुरक्षा सुनिश्चित करने का आदेश दिया है। श्रीनगर के पंथा चौक इलाके में फिर आतंकियों ने हमला बोला। सोमवार की शाम को एक बस नौवीं बटालियन के जवानों को जेवान पुलिस कैंप ले जा रही थी। इसी दौरान जम्मू कश्मीर पुलिस की बस पर हमला किया, जिसमें तीन पुलिसकर्मियों की मौत हो गई और 11 अन्य घायल हो गए। पुलिस ने कहा कि जिन दो पुलिसकर्मियों की मौत हो गई है, वे एसआई गुलाम हसन, एसजीसी सफीक अली के थे। प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि हेलमेट पहने आतंकियों ने मोटरसाइकिलों पर बस को दो तरफ घुमाया और गोलियां चला दी। कुछ आतंकियों ने बस पर निशाना साधा तो कुछ बस के पहियों पर गोलियां चलाते रहे। बस के चारों टायरों पर गोलियां चलाने के बाद उसे आतंकियों ने पंचर कर दिया। बस रुक गई और आतंकियों ने नजदीक से बस पर गोलियों की बारिश की। बस के सामने की ओर से बस का शीशा बुरी तरह से टूट गया। इस दौरान स्थानीय लोगों ने घायलों को अस्पताल पहुंचने में पुलिसकर्मियों की मदद की। बस में 25 पुलिसकर्मी सवार थे। कश्मीर के पुलिस महानिरीक्षक विजय कुमार ने बताया कि इस हमले में दो से तीन आतंकवादी शामिल थे और अंधेरे का फायदा उठाकर वे फरार हो गए। उनकी धरपकड़ के लिए इलाके की घेराबंदी कर तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। आतंकी हमले की जिम्मेदारी नए आतंकी संगठन कश्मीर टाइगर्स के शामिल होने की जानकारी मिल रही है। इसे लश्कर से जुड़ा संगठन बताया जा रहा है। घटना के दौरान एक आतंकी को भी गोली लगी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपनी काशी यात्रा के दौरान सोमवार आधी रात को अचानक एक बार फिर से विश्वनाथ मंदिर पहुंच गए और फिर वहां से बनारस रेलवे स्टेशन का औचक निरीक्षण करने पहुंच गए। बताया जा रहा है कि पीएम मोदी रात करीब एक बजे बनारस रेलवे स्टेशन पहुंचे। इसी बीच उनके साथ सीएम योगी आदित्यनाथ भी मौजूद रहे। इससे पहले मोदी शाम को गंगा आरती के बाद रात आठ बजे से रात बारह बजे तक क्रूज पर ही पार्टी नेताओं और बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की थी और बाद में वह गोदौलिया के लिए रवाना हो गए। इस दौरान पीएम मोदी वहां कुछ देर तक टहलते रहे और निर्माण कार्य का मुआयना करते रहे। मोदी गंगा नदी के किनारे होने वाली आरती को देखने के लिए संत रविदास घाट से स्वामी विवेकानंद क्रूज पर सवार हुए। इस मौके पर घाटों पर हजारों दीपक जगमगा रहे थे। प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया कि काशी की गंगा आरती हमेशा अंतर्मन को नई ऊर्जा से भर देती है।
आज काशी का बड़ा सपना पूरा होने के बाद दशाश्वमेध घाट पर गंगा आरती में शामिल हुआ और मां गंगा को उनकी कृपा के लिए नमन किया। नमामि गंगे तव पाद पंकजम। मोदी ने एक छोटा सा वीडियो भी साझा किया, जिसमें गंगा के घाट रंग बिरंगी रोशनी में सराबोर नजर आए। प्रधानमंत्री के साथ क्रूज पर सवार होने वालों में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज चौहान और हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर शामिल थे। अर्थशास्त्रियों ने आने वाले महीनों में खुदरा महंगाई में और बढ़ोतरी की चेतावनी दी है, क्योंकि कंपनियां आर्थिक सुधार के बीच उपभोक्ताओं को बढ़ती इनपुट लागतों का बोझ डाल सकती है। इससे जरूरी सामानों की कीमत में बढ़ोतरी होगी, जो महंगाई को बढ़ाएगी। अगर महंगाई में बढ़ोतरी होती है तो रिजर्व बैंक को ब्याज दर बढ़ाने पर सोच सकता है। इससे सस्ते कर्ज का दौर खत्म हो जाएगा। बता दें, देश में खुदरा महंगाई एक बार फिर बढ़ी है। इसके पीछे मुख्य वजह तेल और खाद्यान्नों की कीमतों में इजाफा होना है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार खुदरा महंगाई नवंबर में बढ़कर चार दशमलव नौ एक प्रतिशत पर पहुंच गई, जो कि अक्टूबर में चार दशमलव चार आठ प्रतिशत थी। हालांकि पिछले वर्ष नवंबर के छह दशमलव नौ तीन प्रतिशत की तुलना में इस वर्ष करीब दो फीसदी की गिरावट है और यह रिजर्व बैंक के दायरे में है। भारतीय रिजर्व बैंक द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा तय करते समय मुख्य रूप से खुदरा महंगाई दर पर गौर करता है। उसका मानना है कि मुद्रास्फीति का आंकड़ा चालू वित्त वर्ष के बीच हुई अवधि में ऊंचा रहेगा, क्योंकि तुलनात्मक आधार का प्रभाव अब प्रतिकूल हो गया है। रिजर्व बैंक के अनुसार मुख्य मुद्रास्फीति चालू वित्त वर्ष की चौथी तिमाही में उच्च स्तर पर रहेगी, उसके बाद इसमें नरमी आएगी। परोक्ष रूप से ईंधन और परिवहन लागत कम होने का भी सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा।
राजनीतिक उथल-पुथल के बीच धरती भी कांप उठी। इंडोनेशिया के फ्लोरेस द्वीप के पास समुद्र में 7.3 तीव्रता का भूकंप महसूस किया गया। मौसम विज्ञान एजेंसी ने संभावित सुनामी का अलर्ट जारी किया है। वहीं चीन में भगवान बुद्ध की 2200 साल पुरानी तांबे से बनी मूर्ति मिली है। ये चीन में अपनी तरह की सबसे पुरानी बुद्ध मूर्ति है। इसी बीच कोविड 19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से पहली मौत की पुष्टि हो गई है। ब्रिटिश पीएम बोरिस जॉनसन ने कहा है कि ये वेरिएंट भारी संख्या में लोगों को अस्पताल पहुंचा रहा है। उधर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के बयान से पाकिस्तान लाल हो गया है। पाकिस्तान ने आरोप लगाया है कि बीजेपी और आरएसएस यूपी तथा अन्य राज्यों के चुनाव को जीतने के लिए अतिराष्ट्रवाद की भावनाओं को भड़का रहे हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा कि अमेरिका ने अफगानिस्तान में गलतियां की और पाकिस्तान को अमेरिका की विफलताओं के लिए दोषी ठहराया गया, जबकि अफगान युद्ध में पाकिस्तान को सबसे बड़ी कोलेट्रल क्षति का सामना करना पड़ा।
दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
इंडोनेशिया के फ्लोरेस द्वीप के पास समुद्र में मंगलवार को रिक्टर पैमाने पर 7.3 तीव्रता का भूकंप महसूस किया गया, जिसके बाद मौसम विज्ञान एजेंसी ने संभावित सुनामी का अलर्ट जारी किया है। अमेरिकी भूगर्भ सर्वेक्षण के मुताबिक मंगलवार को आए भूकंप का केंद्र समुद्र में 18.5 किलोमीटर की गहराई पर था और यह स्थान मऊमेरे शहर से करीब 112 किलोमीटर दूर है। ईस्ट नुसा टेंगारा सूबे में मऊमेरे दूसरा सबसे बड़ा शहर है और यहाँ की आबादी पचासी हजार के करीब है। राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण एजेंसी के प्रवक्ता अब्दुल मुहारी ने कहा कि इलाके में रहने वाले लोगों ने भूकंप के जोरदार झटके महसूस किए। टेलीविजन पर प्रसारित वीडियो में लोगों को भूकंप के प्रभाव से हिल रही इमारतों से बाहर भागते हुए दिखाया गया। हालांकि फिलहाल किसी प्रकार के जान माल का नुकसान होने की कोई सूचना नहीं है। तत्काल कार्रवाई बल भूकंप प्रभावित क्षेत्रों से सूचना एकत्रित करने की कोशिश कर रहा है। इंडोनेशिया 27 करोड़ लोगों की आबादी वाला एक विशाल द्वीप समूह है, जहां अक्सर भूकंप, ज्वालामुखी विस्फोट और सुनामी का खतरा बना रहता है। गौरतलब है कि इंडोनेशिया में साल 2004 में विनाशकारी भूकंप में लाखों लोग मारे गए थे। भूकंप के बाद आई सुनामी में 2 लाख से ज्यादा लोगों की मौत हो गई थी। इसके अलावा हजारों लोग लापता भी हुए थे। चीन में भगवान बुद्ध की 2200 साल पुरानी तांबे से बनी मूर्ति मिली है। यह चीन में अपनी तरह की सबसे पुरानी बुद्ध मूर्ति है। इस मूर्ति को प्राचीन समाधियों के एक समूह से निकाला गया है। ये समाधियां पूर्वी हान राजवंश से ताल्लुक रखती है। एक मूर्ति में बुद्ध शाक्यमुनि के रूप में दिखाई दे रहे हैं। वह किसी चीज पर खड़े हैं और लबादा ओढ़ रखा है। इसके अलावा एक अन्य मूर्ति मिली है जिसमें 5 तथागत मौजूद है। भगवान बुद्ध की यह मूर्ति चीन में पहले मिली। बुद्ध की सबसे प्राचीन मूर्ति से 200 साल पुरानी है। यह गंधार शैली में बनाई गई है। यह शैली पहली शताब्दी से 7वीं शताब्दी ईसा पूर्व के बीच वर्तमान पश्चिमोत्तर पाकिस्तान और पूर्वी अफगानिस्तान इलाके में विकसित हुई थी। यह इलाका पहले गंधार शैली का गढ़ हुआ करता था। बताया जा रहा है कि बुद्ध की यह प्राचीन मूर्ति चीन के पश्चिमोत्तर प्रांत शांक्सी में मिली है। शांक्सी प्रांत में ही दुनिया भर में प्रसिद्ध टेराकोटा आर्मी मिली थी। ये आदमकद सैनिकों की मूर्तियां 1970 के दशक में खोजी गई थी। चीनी मीडिया के मुताबिक ताज़ा खुदाई जून 2020 से नवंबर 2021 के बीच में की गई। इस बीच 3648 प्राचीन मकबरे मिले हैं, जिसे 475 ईसा पूर्व से लेकर 221 ईसा पूर्व के बीच बनाया गया था। इसे बनवाने वाले वारिंग से लेकर किंग राजवंश के राजा थे। इस पुरास्थल की खुदाई का नेतृत्व करने के वाले मिंग कहते हैं कि समाधियों में ज्यादातर कब्र राजा के रिश्तेदारों, वरिष्ठ अधिकारियों और मेहमानों के हैं। यहाँ से अब तक 16,000 सांस्कृतिक अवशेष खुदाई में मिले हैं। इसमें भगवान बुद्ध की दो मूर्तियां शामिल हैं। कोविड 19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन से पहली मौत की पुष्टि हो गई है। ब्रिटिश पीएम बोरिस जॉनसन ने कहा कि यह वेरिएंट भारी संख्या में लोगों को अस्पताल पहुंचा रहा है। जॉनसन ने अपील की कि 30 साल से ज्यादा उम्र वाले लोग कोविड वैक्सीन की बूस्टर डोज जरूर लगवाएं। भारत में वैज्ञानिक सलाहकार समूह वैक्सीन की तीसरी डोज को बूस्टर की तरह देने पर विचार कर रहा है। हालांकि ओमिक्रॉन को तीसरी डोज पर जल्द फैसला लेने की वजह के रूप में नहीं देखा जा रहा है। Indian Council of Medical Research के समीरन पांडा ने कहा कि दुनिया भर से यही तस्वीर उभर रही है कि ओमिक्रॉन केवल हल्की बीमारी देता है। तीसरी डोज से भी ओमिक्रॉन का संक्रमण नहीं रुकेगा। ये टीके संक्रमण नहीं रोकते, वे केवल बीमारी की गंभीरता को कम करते हैं। तो जिन्हें पहले ही वैक्सीन लग चुकी है, अगर वे ओमिक्रॉन से संक्रमित भी होंगे तो हल्की बीमारी ही होगी। डेल्टा संक्रमण और वैक्सीन के बाद ज़्यादा इम्यूनिटी होती है, मगर स्पाइक प्रोटीन में बदलाव के चलते ओमिक्रॉन तेजी से फैल सकता है। यानी कोविड से बचने के लिए जरूरी सावधानियों का पालन करते रहना होगा। उन्होंने सुझाव दिया कि अनएडिक्वेटेड वायरस वाली वैक्सीन पाने वाले हाई रिस्क वाले लोगों को प्राथमिकता दी जाए। इसके बाद हेल्थ केयर वर्कर्स को बूस्टर दिए जा सकते हैं, मगर फुल वैक्सीनेशन का दायरा बढ़ाते हुए। हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा था कि पाकिस्तान आतंकवाद और भारत विरोधी गतिविधियों के जरिए हमारे देश को तोड़ना चाहता है। भारतीय सैनिकों ने साल 1971 में पाकिस्तान की इस योजना को विफल किया था और हमारे वीर सैनिक की ओर से आतंकवाद को जड़ से खत्म करने के लिए काम जारी है। हमने सीधी लड़ाई में जीत हासिल की है और हम इसमें जीत हासिल करेंगे। इस बयान से पाकिस्तान लाल हो गया है। पाकिस्तान ने आरोप लगाया कि बीजेपी और आरएसएस यूपी तथा अन्य राज्यों के चुनाव को जीतने के लिए अति राष्ट्रवाद की भावनाओं को भड़का रहे हैं, साथ ही हिंदुत्व के एजेंडे को बढ़ावा दे रहे हैं। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता असीम इफ्तिखार अहमद ने कहा कि पाकिस्तान राजनाथ सिंह के निराधार, अनावश्यक और उकसाऊ बयानों की कड़ी निंदा करता है। बीजेपी और आरएसएस यूपी और अन्य राज्यों के चुनाव जीतने के लिए हताश है और अति राष्ट्रवाद को भड़का रहे हैं तथा हिंदुत्व के एजेंडे को भड़का रहे हैं।
पाकिस्तानी प्रवक्ता ने दावा किया कि उनके देश भारत के किसी भी आक्रामक कार्रवाई का जवाब देने के लिए पूरी तरह से तैयार है। उन्होंने कहा कि बीजेपी के नेताओं को सलाह है कि वे पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी कार्रवाई से परहेज करें और देश की घरेलू राजनीति में चुनावी फायदे के लिए पाकिस्तान को घसीटना बंद करें। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा कि अमेरिका ने अफगानिस्तान में गलतियां की और पाकिस्तान को अमेरिका की विफलताओं के लिए दोषी ठहराया गया। खान ने कहा कि पाकिस्तान को अफगान युद्ध में सबसे बड़ी कोलेटरल क्षति का सामना करना पड़ा। अफगान युद्ध में पाकिस्तान को सबसे बड़ी क्षति का सामना करना पड़ा क्योंकि यह एकमात्र देश अमेरिका का सहयोगी था जिसमें अस्सी हजार से अधिक लोग हताहत हुए, लाखों लोगों का विस्थापन हुआ और 100 बिलियन डॉलर से अधिक का आर्थिक नुकसान हुआ। बावजूद इसके अंतर्राष्ट्रीय समुदाय द्वारा गलत कारणों के लिए पाकिस्तान को दोषी ठहराया गया, जबकि वह कश्मीर मुद्दे पर चुप रहा। उन्होंने इस बात पर खेद जताया कि पाकिस्तान अपनी बात को प्रभावी ढंग से दुनिया के सामने पेश नहीं कर पाया। उन्होंने कहा कि केवल सैन्य शक्ति ही राष्ट्रीय सुरक्षा की गारंटी नहीं है, जो एक व्यापक अवधारणा है। खान ने जोर देकर कहा कि जब तक समावेशी विकास नहीं होता तब तक आपके पास राष्ट्रीय सुरक्षा नहीं हो सकती। संसाधनों के असमान वितरण से उन लोगों में अराजकता पैदा हो जाती है जो मुख्यधारा के विकास से वंचित रह जाते हैं। पूरे बोर्ड में राष्ट्रीय सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए समाज से वंचित वर्ग का उत्थान महत्वपूर्ण है। वे इस्लामाबाद नीति अनुसंधान संस्थान थिंक टैंक द्वारा आयोजित मार्गल्ला डायलॉग 2021 सेमिनार के उद्घाटन सत्र को संबोधित कर रहे थे।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।